लच्छान आउटलोक ता उस बिच्छों आपस बिच मुलाकात हो जावेगी इत्थे गुरु साव और अंगजेव देनाल मुलाकात दी पेशकश करते नाजदरादर इराहे खतरा तुरासत हमा कौम बैराड हुक्मे मरासत तेनु इस राते और बिच कोई खतरा ने क्योंके सारी ब्राड कौम मेरे खुक्म बिच है बियोता सुखन खुद जवानी को नम बरुवे शमा महरबानी को नम इत्थे आउट ता जो खुद जवानी गलवात होवे महरबानियादा आदान परदान होवेगा अपनी पेश कस्ते विच गुरू साब केंदे के एक हजारी रा खिताब दे के ए इलाका भी तेनु दे दिद्दा जावेगा शहन शाहरा बंदाए चाकरम अगर हुक्म आयब जवहाजरम मैं बादशाहां दे बादशाह दा सेवक अते चाकर हाँ उस अकाल पुर्खती कल कर दे हुए गुरू साब केंदेने के ओ है बादशाहां दा वी बादशाह दे मैं हाँ दा सेवक दे चाकर जे उस दा हुक्म आजावे दा जान समेत खाजर हाँ अगर्चे भी आयद भा फर्मान मन हजूरत भी आयम हमा जानोतन। जे कर उस परमात्मा दा मैं नूँ फर्मान आ गया ता मैं तेरे पास जिंद अते शरीर सहत आ जामागा। सडे मन दे विच कुछ भी करन दा जो ख्याल होंगा उस परमात्मा दा होकम ही होंगा। उस कम नू करन तो पहला जे असी सोच विचार करते हैं कि एक करना चाहिए दा है जान नहीं उस सोच विचार करन दा जो ख्याल है ओभी प्रमातमादा हुक्म ही हुदा है सोच विचार करन तो बात जो असी फैसला लेलें दे हां ओभी प्रमातमादा हुक्म ही हुदा है कि अपनी जान दी हिफाज़त कर दे हुए अपने अगले पड़ाते पहुंचे तां गल सेज्जे ही समझ विच आजन दी है कि उस वक्त उना दे लई उस प्रमातमादा हुकम एही सी कि कौम नू उना दी लोड है ओ अपनी जान नू जो खम दे विच ना पाउं जे प्रमातमा और गए पेश हो जन्दे अगर तू बायाज़ता परस्ती कोनी बाकारे मराईण आ सुस्ती कोनी जे तू प्रमातमा दी पूजा करण वाला है उस अरंग जेव नू संबोधन कर दे हुए गरु सम आप कैंधें जे तू प्रमात्मा दी पूजा करन वाला हैं ता मेरे कम नू करन वेच सुस्ती ना करी इत्थे गुरु सहब उस कम जनी के जो उनने तजवीज और अंग जेवदे अगे पेश कीती के तू कांगर दे कस्वेदे वेच आजा तो इनू कुछ भी नहीं किया जाएगा आते मेरे नाल मुलाकात थार ओस कम दा जिकर कर देने कि जे तू वाकई प्रमात्मानों मन दा ता इस कम जे देरी ना करी शेत्थी तो शेत्थी मैंनों मिली मेरी इस चिठी दा जवाव देने अरुे जवाव जवाव देने